DOJI concept क्या है और उसको कैसे यूज करके ट्रेडर्स मार्केट के अंदर बेनिफिट कर सकते हैं। क्या रिजेक्शन कैंडल के अंदर बॉडी का कलर मैटर करता है, doji शो करता है कंफ्यूजन। अब बात करते हैं उस फेमस स्ट्रैटेजी की, फेमस कॉन्सेप्ट की जो मैं अपने स्टूडेंट्स को सिखाता हूं। उसके अलावा कोई बंदा यूट्यूब, इंस्टाग्राम, कोर्स वोर्स कहीं नहीं सिखा रहा कि trading एजुकेशन को free of cost, best education India के कोने कोने तक हमें पहुंचानी है फ्री ऑफ कॉस्ट, ताकि लोग ज्यादा से ज्यादा इसका बेनिफिट उठा सके। Hello everyone, welcome to this brand new YouTube video. Traders takeover program को एक स्टेप और आगे लेकर हम लोग जाने वाले हैं। आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा लोअर प्राइस रिजेक्शन यानी LPR क्या होता है, जो मैंने पिछले लेक्चर में छोड़ दिया था आपके लिए एज अ होमवर्क, और doji क्या होता है, doji concept क्या होता है। एक स्पेशल कॉन्सेप्ट है जो हम लोगों ने अपमार्केट में बनाया था, जो मैं 2021 में जब क्लासेस लिया करता था तब बच्चों को सिखाता था, स्टूडेंट्स को सिखाता था कि DOJI concept क्या है और उसको कैसे यूज करके ट्रेडर्स मार्केट के अंदर बेनिफिट कर सकते हैं, क्योंकि doji एक बहुत प्यारी कैंडलस्टिक होती है। तो आज बहुत सारी नई चीजें सीखने को मिलेंगी। So without wasting any time let's get started. Alright, so guys, सबसे पहले अगर मैं बात करूं LPR की, तो हम लोगों ने थोड़ा सा रिकैप करते हैं, दो टाइप की कैंडलस्टिक्स पढ़ ली अभी तक, एनगल्फिंग एंड रिजेक्शन। ये एनगल्फिंग कैंडल शो करती है पावर या डिसीजन, और ये जो रिजेक्शन कैंडल है, ये रिजेक्शन कैंडल शो करती है वीकनेस और रिजेक्शन। मतलब कोई प्राइस पॉइंट अगर रिजेक्ट हो जाता है तो वो यहां पर रिजेक्शन कैंडल रिफ्लेक्ट करती है। अब एनगल्फिंग कैंडल अगर बनती है तो हमें पता है this is an entry candle. अगर ये कैंडल बनेगी तो हम लोग ऐसी ही कैंडल्स के ऊपर एंट्री लेंगे। अगर हमें बाय करना है तो हम बुलिश एनगल्फिंग ढूंढेंगे, मतलब ग्रीन कलर की एनगल्फिंग कैंडल, और अगर हमें सेल करना है तो हम बियरिश एनगल्फिंग ढूंढेंगे, राइट। अब जब हम लोग बात करते हैं रिजेक्शन की, तो इसको हम लोग यूज करते हैं एज अ कैंडलस्टिक जो बिफोर एंट्री बनती है, मतलब as a some sort of pre entry candle हम लोग बोल सकते हैं, प्री एंट्री कैंडल, जो कि हमें किसी ट्रेंड के रिवर्सल का आइडिया देती है। किसका आइडिया देती है? ट्रेंड के रिवर्सल का। अगर HPR है यानी कि हायर प्राइस रिजेक्शन, मतलब विक ऊपर की तरफ है, तो ये क्या है? This is a bearish candle, bearish reversal. और अगर LPR है तो मतलब लोअर प्राइस रिजेक्शन, मतलब नीचे की तरफ विक है, तो बुलिश रिवर्सल।
अब मैंने पिछले वीडियो में आपको ये बता तो दिया था कि LPR बुलिश रिवर्सल क्यों बुलिश रिवर्सल होता है, बट ये नहीं बताया था क्यों है। अगर आप लोगों ने कमेंट करके बताया था वेल एंड गुड, नहीं समझ आया क्यों है तो अभी बताता हूं। देखो LPR candle क्या कहना चाहता है आपको कि मार्केट लेट से यहां पर ओपन हुआ तो मार्केट नीचे गया फॉर the time being, तो क्या शुरुआत में इसकी बॉडी ऐसी होगी? हाँ या ना? रेड कलर की बॉडी होगी, इस तरीके से दिख रही होगी, क्योंकि जब तक कैंडल क्लोज नहीं हो जाती तब तक उसकी करंट प्राइस ही उसकी क्लोजिंग प्राइस मानी जाती है, राइट। Now जैसे जैसे ये कैंडल नीचे जा रही थी क्या हो रहा था एक बार इमेजिन करो। सेलर मार्केट को नीचे पुश कर रहा है, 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 बट एक लिमिट आती है जहां पर आकर बायर्स बोलते हैं सेलर को, यहां से नीचे मार्केट हम तेरे को नहीं ले जाने देंगे। So this point is marked as a low. और यहां से क्या होता है, सडनली पूरा का पूरा गेम पलट जाता है और यहां से बायर्स मार्केट के अंदर एंट्री लेने लग जाते हैं और जो सेलिंग प्रेशर था वो बाइंग प्रेशर के अंदर कन्वर्ट हो जाता है और सेलर्स मार्केट में पिटते हुए नजर आते हैं। रिजल्ट ये होता है कि ये यहां पर जो बॉडी थी ये बॉडी खत्म हो जाती है और यहां पर बन के रह जाती है सिर्फ और सिर्फ एक wick, and then market close हो जाता है। सो this is why हम लोग एक LPR candle को एक बुलिश रिवर्सल कैंडल भी बोलते हैं। इसका दूसरा नाम हैमर भी होता है अगर इसकी बॉडी ग्रीन कलर की है तो। Okay, so let's give it a colour. Now quick recap, क्या रिजेक्शन कैंडल के अंदर बॉडी का कलर मैटर करता है? तो the answer is no. Body का कलर रिजेक्शन कैंडल के अंदर मैटर नहीं करता। ग्रीन बॉडी है बट विक बड़ी है और ऊपर की तरफ विक है तो बियरिश कैंडल होगी। क्यों? क्योंकि भाई हायर प्राइस रिजेक्शन है। रेड बॉडी है, नीचे की तरफ विक है और विक बड़ी है तो कैंडल होगी बुलिश। क्यों? क्योंकि लोअर प्राइस रिजेक्शन है। तो I hope आपको ये HPR LPR अच्छे से क्लियर हो गए हैं। अब हम लोग आ जाते हैं हमारे आज के मेन टॉपिक पर जो कि है doji. अब अगर मैं आपको बोलता हूं कि एक ऐसी कैंडलस्टिक है जिसमें बॉडी तो छोटी है, साथ में है HPR यानी हायर प्राइस रिजेक्शन, तो what does this wick show? अगर मैं केवल इस विक की बात करूं तो ये विक क्या शो करता है? बुल्स are weak, right? अब मैं आपको बोलता हूं कि इस पार्ट को हटा दो। क्या करो, जो बुल्स are weak वाला पार्ट है इसको एक बार के लिए हटा दो, इमेजिन करना छोड़ दो कि ऊपर की तरफ एक हायर प्राइस रिजेक्शन है, सिर्फ ये सोचो कि नीचे एक लोअर प्राइस रिजेक्शन है। तो ये LPR हमें क्या दिखाता है? Bears are weak.
हाँ या ना? क्यों? क्योंकि रिजेक्शन कैंडल वीकनेस दिखाती है। वहीं अगर ये एक बुलिश एनगल्फिंग कैंडल होती, मतलब कुछ इस टाइप की, तो हम लोग ये नहीं बोलते कि बेयर्स are weak, हम लोग ये बोलते bulls are strong. Alright, there is a difference, there is a difference between someone being weak and the other one being strong. Got it? चलो, अब अगर मैं इन दोनों को मर्ज कर दूं एक ही कैंडल के अंदर, जिसकी बॉडी का कोई साइज नहीं है, मतलब बॉडी बहुत छोटी है, लेकिन ऊपर की तरफ HPR है और नीचे की तरफ LPR है, तो अब आपको क्या दिख रहा है कि भाई बुल्स भी वीक हैं और बेयर्स भी वीक हैं। मतलब तेजी भी नहीं आ सकती, मंदी भी नहीं आ सकती, मार्केट ऊपर भी नहीं जाना, नीचे भी नहीं जा रहा। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है? ऐसी सिचुएशन में मैं आपको बताता हूं, फॉर्म होता है एक doji. तो what is basically a doji? एक doji ऐसी कैंडलस्टिक होती है जिसकी बॉडी बहुत छोटी होती है या बॉडी होती ही नहीं है और विक दोनों तरफ होती है या फिर एक साइड ही होती है बट बॉडी नहीं होती है। ऑलराइट, तो बेसिकली doji का पूरा कॉन्सेप्ट ये है कि बॉडी का साइज बहुत स्मॉल होगा या नेग्लिजिबल होगा या होगा ही नहीं, बॉडी ही नहीं होगी, ओपनिंग और क्लोजिंग सेम होगी, या फिर दोनों साइड विक होगी। This is called a doji. Now doji क्या रिप्रेजेंट करता है? रिजेक्शन कैंडल शो कर रही थी वीकनेस, एनगल्फिंग कैंडल शो कर रही थी स्ट्रेंथ। doji शो करता है कंफ्यूजन। क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब ये हुआ भाई मार्केट ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है पर हाई से सप्लाई आ रही है, मार्केट नीचे जाने की कोशिश कर रहा है पर लो से डिमांड आ रही है। तो मार्केट में एक्चुअली कहां पर एक्सेप्टेंस है? Between the high and low of the doji. तो मार्केट में जब भी doji फॉर्म होता है तो ये प्रूव हो जाता है कि मार्केट कंफ्यूजन की स्टेट में है। और ये अक्सर तब होता है जब मार्केट किसी ट्रेंड के टॉप पे हो, किसी ट्रेंड के बॉटम पे हो, या फिर किसी इंपॉर्टेंट रेंज में हो, किसी इंपॉर्टेंट जोन में हो। फॉर एग्जाम्पल 100 और 50 का लेवल है, 100 पे बहुत ज्यादा हाई लेवल की रेजिस्टेंस है, यानी कि बहुत ज्यादा हाई लेवल का सप्लाई है। तो यहां पर खूब सारे doji फॉर्म हो सकते हैं कि भाई समझ ही नहीं आ रहा मार्केट ऊपर जाए या नीचे जाए। Are you getting my point? तो जब ऐसा होता है कि भाई एक तरफ से बायर्स बहुत ज्यादा पुश कर रहे हैं और एक तरफ से सेलर बहुत ज्यादा पुश कर रहे हैं, तो मार्केट एक कंफ्यूजन की स्टेट में आ जाता है, समझ में नहीं आता कि डायरेक्शन कहां पर पकड़ेगा। और ये यूजुअली कहां बनते हैं? टॉप पे, बॉटम पे, या स्ट्रॉन्ग सप्लाई या स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन्स में।
समझ आ गया इतना? I hope यहां तक आपको बहुत अच्छे से क्लियर है। अब सर doji बन गया तो हम क्या करें? अगर doji बन जाता है तो what should we do? जैसा मैंने आपको बोला doji का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या क्या होता है? It's high and it's low. उसका हाईएस्ट पॉइंट और उसका लोएस्ट पॉइंट doji के सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं। जब भी इसको इस तरीके से समझो, तीन टाइप की कैंडल स्टिक्स हैं, क्या क्या? एनगल्फिंग, रिजेक्शन और doji. एनगल्फिंग है पापा, रिजेक्शन है mummy, and doji is the confusion. Doji is the confusion या फिर आप। अब मैं ऐसा नहीं कह रहा आप ये आम आदमी पार्टी नहीं, आप मतलब you. Now confusion का मतलब ये है कि मैं नहीं कह रहा कि आप कंफ्यूज्ड हो, मैं कह रहा हूं मान लेते हैं आपको एक बाइक खरीदनी है। क्या खरीदनी है? फटाफट से वापस बोलेंगे, बाइक खरीदनी है आपको एक बहुत शानदार सी। भाई पापा मेरे को ड्यूक खरीदनी है, मम्मी बोलती है ड्यूक नहीं लेनी। मम्मी ने क्या करा? रिजेक्ट, ऊपर की तरफ भी नीचे की तरफ भी। मतलब ड्यूक थी 1.5 लाख की, मम्मी बोली ड्यूक नहीं लेनी। आप बोले चलो तो मैं पल्सर ले लेता हूँ, मेरे को पता नहीं पल्सर कितने की आती है, पर हम लोग सपोज कर लेते हैं कि 80,000 की आती है, ठीक है। तो मम्मी ने पल्सर भी मना कर दी, ड्यूक भी मना कर दी। मम्मी बोली कुछ भी नहीं लेना, doji बन गया, कंफ्यूजन शुरू हो गया है। अब ये कंफ्यूजन ब्रेक कब होगा? क्या मम्मी इसको फाइनली डिसाइड कर सकती हैं कि आप लोगे या नहीं लोगे? नहीं। वो फाइनल डिसीजन कहां से आता है? पापा से। क्यों? क्योंकि पापा क्या है? स्ट्रांग है, राइट? बॉडी वॉडी बना रखी है पापा ने, पापा स्ट्रांग है, पापा के पास बहुत ज्यादा डिसीजन मेकिंग पावर है। क्या है? डिसीजन मेकिंग पावर है। तो जब भी मार्केट में कोई doji बनता है तो उसका सॉल्यूशन हमेशा याद रखना क्या होगा? क्या मम्मी होंगी, मतलब क्या रिजेक्शन होगा? नहीं। क्या एक और doji होगा, उसका सॉल्यूशन? नहीं। आप तो खुद ही कंफ्यूज हो, आपको तो कुछ पता ही नहीं, आप तो वैसे ही you are a beggar, right? आप तो खुद मांग रहे हो कि मैं मेरे को ये चाहिए। तो who is the solution? Solution is the papa, engulfing candle. तो जब भी मार्केट में कोई doji बनता है, हमें चाहिए एक एनगल्फिंग कैंडल जो कि इस doji के हाई को या लो को तोड़ दे। अब फॉर एग्जाम्पल ये बनता है एक doji. अगर एक बियरिश एनगल्फिंग कैंडल बनती है जो इसके लो को इस तरीके से ब्रेक कर देती है, तो क्या बोलेंगे हम लोग कि मार्केट में कंफ्यूजन आया कि बाइक खरीदेंगे या नहीं खरीदेंगे, और वो कंफ्यूजन खत्म हो गया जब पापा ने बोला नो नहीं खरीदेंगे, बोले तो बियरिश एनगल्फिंग कैंडल बन गई। मार्केट कहां जाएगा? नीचे। अब यहीं पर अगर बनती मान लेते हैं एक रिजेक्शन कैंडल, तो क्या आप बेचते? नो। मम्मी अगर किसी चीज के लिए मना कर देती है तो भी आप पापा से जिद करते रहते हो, क्योंकि अगर एक जगह भी हाँ हो गया तो आपका काम बन जाएगा। तो रिजेक्शन कैंडल पे एंट्री हम लोगों को नहीं लेनी है इन this case. कुछ रेयर केसेस हैं doji के नहीं, अलग केसेस हैं हॉरिजॉन्टल लेवल्स के जो हम बाद में डिस्कस करेंगे, बट doji में तो बिल्कुल भी नहीं लेनी है। अब फॉर एग्जांपल कोई बड़ी एनगल्फिंग कैंडल इसको ब्रेक कर देती है हाई को, तो मार्केट किस डायरेक्शन में जाएगा? ऊपर की तरफ जाएगा, बाइक आ जाएगी घर। समझ आई बात? तो सिंपल सा रूल ये है, जब भी मार्केट में कंफ्यूजन बनेगा, कंफ्यूजन को सॉल्व करने के लिए एनगल्फिंग कैंडल हमको लगेगी। That's it, इससे ज्यादा सोचने की आपको कोई जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं उस फेमस स्ट्रैटेजी की, फेमस कॉन्सेप्ट की, जो मैं अपने स्टूडेंट्स को सिखाता हूं। उसके अलावा कोई बंदा यूट्यूब, इंस्टाग्राम, कोर्स वोर्स कहीं नहीं सिखा रहा। वो है the doji concept. क्या है? The doji concept. अब मेरे doji concept क्या बोलता है? मेरा doji concept ये बोलता है कि अगर मार्केट में लगातार 3 से ज्यादा doji बन गए, मतलब इस टाइप की कोई सिचुएशन बन गई, तो अब क्या होगा, जैसे ही मार्केट एक डायरेक्शन में ब्रेकआउट देगा, लगातार बननी चाहिए, ऐसा नहीं कि एक doji बना फिर एक कैंडल बनी फिर एक doji, नहीं, लगातार 3 doji जैसा मैंने यहां पे दिखाया। अगर ऐसा हो जाता है तब उस केस में मार्केट जिस भी डायरेक्शन में ब्रेकआउट देता है वो डायरेक्शन आपके लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी लाकर देती है। मोटा पैसा कमाने की अपॉर्चुनिटी बोल सकते हैं हम इसको। कैसे, क्या करना है, जो भी इन तीनों डोजीज में से जिस भी doji का सबसे ज्यादा ऊंचा हाई है, तो यहाँ पे इस doji का सबसे ज्यादा ऊंचा हाई है, और जिसका भी सबसे ज्यादा नीचा लो है वो इसका ही है। कई बार हो सकता है कि अलग अलग doji का हाई लो आप पकड़ो, मतलब मान लेते हैं इसका लो यहां पर होता तो आप इसका लो पकड़ते, are you getting it? तो जिस भी doji का सबसे ज्यादा नीचे लो है और सबसे ज्यादा ऊंचा हाई है, उनके हाई और लो का आपको मार्क करना है और इसको एक रेंज बना देना है। अब क्यों ये doji concept इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है समझने के लिए आप इतना सा समझो, लगातार कंफ्यूजन बढ़ता जा रहा है और जब भी कंफ्यूजन बढ़ता है और उसके बाद डिसीजन आता है तो डिसीजन की खुशी बहुत ज्यादा अच्छी होती है, right? Now let's say market ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दे देता है, तो आप इसको टेस्ट कर लेना भले से ही जाकर के, ऊपर की तरफ मार्केट एक बहुत अच्छा टारगेट देगा। इंट्राडे में ये चीज बहुत अच्छा काम करती है, स्विंग में भी बहुत अच्छा काम करती है, तो आपको depending on the time frame एक बहुत अच्छा टारगेट मिल जाएगा। अगर आप इंट्राडे की बात करो तो 0.5 से 1%, 1.5% आपको इंट्राडे में आराम से मिल सकता है स्टॉक्स में। और अगर हम निफ्टी की बात करें तो 40 से 60, 70, 80 पॉइंट तक भी आपको मिल सकते हैं बहुत इजीली यूजिंग this strategy. नीचे की तरफ तोड़ता है तो नीचे की डायरेक्शन में बहुत शानदार मूवमेंट ये स्ट्रैटेजी आपको ला करके देगी। अब इस स्ट्रैटेजी के अंदर एक ट्विस्ट है, वो ट्विस्ट ये है कि इस स्ट्रैटेजी को और बेटर बनाया जा सकता है और इसको और ज्यादा बड़े स्केल पे यूज करके और ज्यादा अच्छे से इस स्ट्रैटेजी के ऊपर trading करी जा सकती है। अगर आपको वो स्ट्रैटेजी चाहिए तो अब मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, कैंडल स्टिक्स मैंने आप लोगों के लिए खत्म कर दिया है, आपको कैंडल स्टिक्स इससे ज्यादा समझने की जरूरत नहीं है, पैटर्न्स आप खुद समझोगे, कोई डाउट आता तो आप मेरे से पूछ सकते हो। जो मैंने तीनों कॉन्सेप्ट बताए, ये तीन मेन कैंडल स्टिक्स हैं, यही कैंडल स्टिक्स अलग अलग परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में मिलकर के चार्ट के कैंडल स्टिक्स के पैटर्न्स बनाती है। तो एक एक पैटर्न को समझने के लिए आपको एक एक कैंडल समझनी पड़ेगी। एक कैंडल आपको मैंने समझा दी कैसे समझनी है, अब पैटर्न आपको खुद समझना है। कैंडल स्टिक्स मैंने आपका यहीं पर खत्म कर दिया है। DOJI concept की जो एडवांस स्ट्रैटेजी है ये मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगा, लेकिन अब मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। मैंने आपको ttp का मेन मोटिव बताया था कि trading एजुकेशन को free of cost best education India के कोने कोने तक हमें पहुंचानी है फ्री ऑफ कॉस्ट, ताकि लोग ज्यादा से ज्यादा इसका बेनिफिट उठा सके। Right now I request you all कि हमारे यूट्यूब पर 7000 सब्सक्राइबर्स का एक छोटा सा टारगेट हम लोग चाहते हैं। Before we upload the doji concept की एडवांस स्ट्रैटेजी हम लोग अचीव कर लें, ताकि और ज्यादा लोग हमारे साथ जुड़ पाए और ज्यादा अच्छे से इस स्ट्रैटेजी को देख पाए। अगर जब तक ये वीडियो अपलोड होता है 7000 सब्सक्राइबर हो चुके हैं तो आप उस टारगेट को अपने लिए 10,000 बना सकते हो, और अगर आप बहुत बड़ा दिल रखते हो तो 10,000 बहुत छोटी बात है, 50, 60,000, 1 लाख का भी टारगेट रख सकते हो। तो ये था मेरी तरफ से, तब तक के लिए thank you so much for watching, but please make sure you share this video with as many people as you can and share this channel with as many people as you can, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग हमारे साथ इस मूवमेंट में जुड़े और traders takeover program को एक नेशन वाइड मूवमेंट बना दे। तब तक के लिए thank you so much for watching. This is divyam parashar signing off. Take care, bye bye.